Hello guys, again welcome you all to my YouTube channel Coding Pedia. फिर से हाजिर हूँ मैं आपके सामने एक इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ में, जहाँ पे हम देखेंगे कुछ सीपीसी के क्वेश्चंस। ठीक है, आज की वीडियो में आपको कुछ सीपीसी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं रिलेटेड टू ऑल सीरीज़, उनको मैं बताऊंगा और उनको सॉल्व करके भी दिखाऊंगा कि कैसे कौन से क्वेश्चन का क्या आंसर रहने वाला है। ठीक है, आज की वीडियो में हम एलिमिनेशन मेथड यूज़ करेंगे, आपके क्वेश्चंस को आप कैसे सॉल्व करोगे जल्द से जल्द with the elimination method. Video काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है गाइस, रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको आइडिया लगेगा कि कैसे आप अपने राइट आंसर तक पहुंचोगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है गाइस, इसमें आपको important questions related to CPC देखने को मिलेंगे और उनके मैं आंसर्स भी आपको दूंगा विद एक्सप्लेनेशन। सो रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको ईजिली चीज़ें समझ में आ जाएंगी। So without doing any further delay let's get started.
Hello guys, आज की वीडियो में हम कुछ क्वेश्चंस देखेंगे जो कि हमारे सीपीसी से रिलेटेड हैं। ठीक है, ये वो क्वेश्चंस हैं जो ऑलरेडी exam में आए हुए हैं। स्टूडेंट्स जिन्होंने exam दिया है वो इस पर रिव्यू दे सकते हैं कि ये क्वेश्चंस उनको मिले हैं या नहीं मिले। पहला क्वेश्चन पढ़ो, an gynae requested a pediatrician to be present for cesarean section for possible fetal distress. The pediatrician was in attendance at the delivery. The baby was examined by the pediatrician and no problems were found. ठीक है, अब सबसे पहले हम ऑप्शंस को देखते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है हमारा 99465, ठीक है, और ये जो कोड है वो हमारा ऑप्शन ए और ऑप्शन सी में दे रखा है। अगर आप इस कोड को देखोगे, ठीक है, तो इसका जो डिस्क्रिप्शन है वो हमारे सिनारियो से मैच नहीं करेगा, तो that's why we can eliminate option A and option C. ठीक है, बचा हमारे पास option B and option D. ठीक है, अब यहाँ पे देखो, अगर आप कोड देखोगे 99464, ठीक है, तो राइट आंसर जो रहेगा वो सबसे पहले रहेगा यहाँ पे ऑप्शन डी। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब इसमें अगर आप ये इसका डिस्क्रिप्शन देखते हो कोड का, तो देखो ये किसके लिए है, ये है केवल अटेंडेंस के लिए। ठीक है, और अटेंडेंस के साथ में क्या हुआ है, डिलीवर भी हुआ है बेबी, न्यू बॉर्न बेबी जो है। ठीक है, तो उसके लिए हम कोड करते हैं 99460। ठीक है गाइस, अगर आप क्या है कोड को देखोगे 99464, उसके नीचे एक चीज़ दे रखी है 99464 can be coded with 99460। ठीक है, तो हमारा यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी। ठीक है गाइस, I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब हम दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। ठीक है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो भी सीपीसी का क्वेश्चन है। ठीक है, तो देखो ये क्वेश्चन आपने पढ़ा। ठीक है, सबसे पहले इसमें मैं आपको राइट आंसर बता देता हूँ, वो है हमारा ऑप्शन बी। ठीक है, अब वो कैसे है, देखो यहाँ पे फिजिशियन ने क्या चीज़ परफॉर्म की है, उसने परफॉर्म किया है non automated urinalysis with microscopy. ठीक है, तो अगर आप कोड देखोगे, पहला ऑप्शन जो है 81002, ठीक है, तो 81002 में क्या है, वो नॉन ऑटोमेटेड है विदाउट माइक्रोस्कोपी है। बट हमारी सिनेरियो में क्या है, नॉन ऑटोमेटेड तो है बट इसमें क्या है, विद माइक्रोस्कोपी है। और ये वाला जो कोड है 81002 वो किसके लिए, विदाउट माइक्रोस्कोपी। तो that's why we can eliminate option A. ठीक है, बचा ऑप्शन डी सी बी। अगर आप ऑप्शन डी को देखोगे तो जो हमारा कोड है 81007, ये हमारा किसके लिए आता है, ये हमारा आता है बैक्टीरिया स्क्रीनिंग के लिए। बट आपके सिनेरियो में कहीं भी ऐसा कुछ नहीं दे रखा है, तो that's why we can eliminate option D. ठीक है, अगर आप कोड देखोगे सी और बी दोनों में कोड हमारा सेम है बट आईसीडी में डिफरेंस है, ठीक है। जो हमारा आईसीडी कोड है एन थर्टी नाइन पॉइंट जीरो, ये हमारा अप्रोप्रिएट कोड नहीं है, तो that's why we can eliminate option C also. जो हमारा राइट आंसर है वो रहेगा ऑप्शन बी, ठीक है गाइस। I hope आपको समझ में आ गया होगा। कीवर्ड्स मैच करो, ठीक है, उससे आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कौन सा आपका राइट आंसर है। बात कर लेते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन की, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन में सबसे पहले मैं आपको क्या है आंसर बता देता हूँ। तो आंसर रहेगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन सी, ठीक है। यहाँ ऑलरेडी मेंशन है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। अब आप देखोगे ये आंसर हमारा कैसे सही है, ठीक है। अगर हम कोड देखेंगे अपना ज़ीरो वन नाइन सिक्स सेवन, ठीक है, तो ये हमारा दो ऑप्शन में अवेलेबल है, वो है हमारा ए और ऑप्शन डी, ठीक है। तो जो कोड है हमारा ज़ीरो वन नाइन सिक्स सेवन, ये किसके लिए आता है, ये आता है हमारा neuro axial labour analgesia anaesthesia for planned vaginal delivery, ठीक है। बट हमारे सिनेरियो में क्या हो रही है प्लांट, वो हो रही है हमारी सिजेरियन सेक्शन हो रहा है, मतलब सिजेरियन डिलीवरी हो रही है। तो ये कोड तो हमारा जाएगा नहीं, that's why we can eliminate option A and option D, ठीक है। बचा बी और सी। अगर आप कोड देखोगे ज़ीरो वन नाइन फाइव एट, तो ये हमारा किसके लिए आता है, anaesthesia for external cephalic version procedure, but ऐसा कुछ तो है नहीं सिनेरियो में, तो ये भी हमारा राइट आंसर नहीं होगा। तो राइट आंसर कौन सा होगा हमारा ऑप्शन सी, ठीक है गाइस। तो इस तरीके से आप अपने राइट आंसर तक पहुंच जाओगे। अब बात कर लेते हैं हम अगले क्वेश्चन की, ठीक है, जो कि हमारा किसका है, कोडिंग गाइडलाइंस का, ठीक है। तो देखो यहाँ पे कह रहा है which statement regarding lesion excision is true, ठीक है, कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। तो देखो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए, ठीक है। वो क्यों रहेगा, देखो यहाँ पे ये क्यों ट्रू है, मैंने आपको पहले ही बताया था जो एक्सीजन कोड्स होते हैं उनमें हमारा क्या है, सिंपल क्लोजर ऑलरेडी बंडल होता है, ठीक है, उसको हम सेपरेटली कोड नहीं करते हैं। तो that's why our right answer is option A, ठीक है गाइस। और जो ऑप्शन है option B C and D वो रॉन्ग है, जो ऑप्शन ए है वही यहाँ पे करेक्ट आंसर है हमारा, ठीक है guys, related to lesion excision, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा, ये आपका राइट आंसर रहने वाला है। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की, ठीक है, जो कि हमारा क्या है, रिलेटेड टू क्लोजर मतलब रिपेयर, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं राइट आंसर की, तो जो राइट आंसर रहने वाला है वो रहने वाला है ऑप्शन बी, ठीक है गाइस, बी हमारा रहेगा ऑप्शन सही इसमें। अब वो क्यों है, देखो यहाँ पे हमारा क्या है, रिपेयर रिपेयर हो रहा है, ठीक है। रिपेयर तीन जगह पे हो रहा है, एक तो हो रहा है हमारा स्काल्प पे, ठीक है, दूसरा हो रहा है हमारा फोर आर्म पे, तीसरा हो रहा है हमारा किस पे, आईब्रो पे, ठीक है। अगर आप कोड की बात करोगे यहाँ पे तो हमारे तीन कोड्स जाएंगे, ठीक है, वो आपको समझ में आ गया होगा वो क्यों जाएंगे, क्योंकि तीन रिपेयर हो रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे, ठीक है। और तीन में हमारा जो पहला रिपेयर है वो हमारा कौन सा है, लेयर्ड क्लोजर का मतलब होता है इंटरमीडिएट रिपेयर, और जो दूसरा फोर आर्म पे हो रहा है वो हो रहा है हमारा सिंपल, और जो हमारा आईब्रो पे हो रहा है सिंपल, मतलब दो कोड जाएंगे सिंपल रिपेयर के, एक कोड जाएगा हमारा इंटरमीडिएट का, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम अगले क्वेश्चन की, ठीक है। तो देखो अगला क्वेश्चन पढ़ो। अगले क्वेश्चन में सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ राइट आंसर कौन सा रहेगा, तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। अब कहोगे वो क्यों रहेगा, तो देखो जो हमारा क्वेश्चन है उसमें हुआ क्या है, जो पेशेंट है वो किसके लिए आया, पेनाइल इम्प्लांट के लिए आया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ है, इन्फ्लेटेबल पेनाइल प्रोस्थेसिस इंसर्ट किया गया है, ठीक है। केवल एक चीज हुई है, वो क्या हुआ है, इन्फ्लेटेबल पेनाइल प्रोस्थेसिस का इंसर्शन, ठीक है, ये चीज हुई है। अगर आप कोड देखोगे और इसके डिस्क्रिप्शन भी देखोगे तो जो कोड है हमारा five four four zero one, ये किसके लिए आता है, ये हमारा आता है इंसर्शन ऑफ पेनाइल प्रोस्थेसिस, और वो भी इन्फ्लेटेबल, ठीक है। यही हमारा राइट आंसर है और यही चीज़ हमारे सिनारियो में हो रही है। और अगर दूसरे कोड्स देखोगे जो कि हमारा five four four one seven है, five four four one six है, ये हमारे दोनों रॉन्ग होंगे। क्यों? क्योंकि अगर आप इनका डिस्क्रिप्शन देखोगे तो ये किसके लिए आते हैं, रिमूवल एंड रिप्लेसमेंट के लिए, बट हमारे सिनारियो में रिमूवल और रिप्लेसमेंट तो हो ही नहीं रहा है, केवल क्या हो रहा है हमारे में इंसर्शन हो रहा है। तो ऑप्शन ए और ऑप्शन सी को एलिमिनेट कर दो। five four four zero zero किसके लिए आता है, ये हमारा जो आता है ये आता है इंसर्शन के लिए, बट ये आता है नॉन इंफ्लाटेबल के लिए, बट हमारे सिनारियो में क्या है, इम्प्लांटेबल, ठीक है। तो that's why our right answer would be option B only, ठीक है। डी भी हमने एलिमिनेट कर दिया। तो इस तरीके से आप समझ भी सकते हो कि आपका राइट आंसर कौन सा क्यों है, ठीक है गाइस। अब बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की, ठीक है। अब देखो ये वाला क्वेश्चन देखो, सबसे पहले यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना, टॉन्सिलेक्टोमी और एडेनेक्टोमी में मैंने आपको एक गाइडलाइन बताई थी कि जब हमारे पास में कोई भी कॉम्बो कोड होता है तो हमेशा हम प्रेफरेंस किसको देते हैं, कॉम्बो कोड को, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमें क्या चीज़ पे फोकस करना है, एज पे फोकस करना है, और हुआ क्या है, यहाँ पे टॉन्सिलेक्टोमी भी हुई है और एडेनेक्टोमी भी हुई है, दोनों चीज़ें हुई हैं, ठीक है। जो हमारा राइट आंसर जाएगा वो ऑप्शन ए जाएगा, ठीक है। पहले मैं आपको ये बता देता हूँ अब ये क्यों जाएगा, क्योंकि देखो ये जो कोड है हमारा four two eight to one, ये हमारा किसके लिए आता है, टॉन्सिलेक्टोमी प्लस एडेनेक्टोमी जो कि हुई है, ठीक है। अगर हम एज देखेंगे तो एज हमारा किसके लिए है, फोर टू वन में एज ओवर ट्वेल्व और ट्वेल्व, मतलब बारह साल तक, बारह साल या बारह साल से ज़्यादा, तो उस टाइम पे we have to code four two eight two one, और हमारी एज दे रखी है कितना, थर्टीन ईयर, तो that's why right answer हमारा यही जाएगा, ठीक है। फोर ट्वेंटी नहीं जाएगा, उसको हम एलिमिनेट कर देंगे based on the fact of age, ठीक है। अब बचा ऑप्शन बी एंड डी, तो देखो दोनों ऑप्शन में जो हमारा four two eight to five है ये हमारा किसके लिए आता है, ये हमारा जाता है टॉन्सिलेक्टोमी के लिए, ठीक है। बट आप एज की बात करोगे तो एज के बेस पे आप एलिमिनेट कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि एज इसमें क्या है, यंगर देन ट्वेल्व ईयर, मतलब बारह साल से छोटा होना चाहिए, तो इस बेस पे एलिमिनेट कर दोगे। ट्वेंटी सिक्स वाला क्या है, ट्वेंटी सिक्स वाली एज तो मैच कर रही है, है ना, टॉन्सिलेक्टोमी भी मैच कर रहा है, बट जो एट थ्री वन है वो भी हमारा मैच कर रहा है। तो मैंने आपको एक चीज़ स्टार्टिंग में ही बताई थी कि ये दोनों कोड तो ठीक है, बट हमारे पास में जब कॉम्बो कोड होता है तो हमेशा हम कॉम्बो कोड को प्रेफरेंस देते हैं, that's why we can eliminate option D. Right answer रहेगा हमारा ऑप्शन ए, ठीक है गाइस। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो देखो अगला क्वेश्चन आपने देखा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, काफ़ी बार आ भी चुका है, स्टूडेंट्स को पता है कि सेम क्वेश्चन उनके exam में आ चुका है। तो देखो इस क्वेश्चन में हमारा राइट आंसर कौन सा रहेगा, वो रहेगा ऑप्शन डी, ठीक है। अब ये क्यों रहेगा, सबसे पहले आप सिनारियो में देखो हुआ क्या है, सरकमसिजन हुआ है, सरकमसिजन के साथ में क्या हुआ है, पेनाइल ब्लॉक और क्लैम्प भी यूज हुई है, ठीक है। तो अगर आप कोड देखोगे five four one five zero, तो ये किसके लिए है, सरकमसिजन के लिए, ठीक है, विद पेनाइल ब्लॉक, ठीक है, विद रिंग ब्लॉक। तो मैंने आपको बताया था सर्कमसिजन विद क्लैम्प विद क्या है, पेनाइल ब्लॉक, ये होगा। At that time we have to code 54150 वाला कोड। तो राइट आंसर तो हमारा यही है, क्योंकि सिनेरियो में भी तीनों चीज़ें, सर्कमसिजन हो रहा है, पेनाइल ब्लॉक का यूज़ किया गया है और अपना क्लैम्प का भी यूज़ किया गया है, तीनों चीज़ हुई हैं, तो राइट आंसर तो यही जाएगा। अब हम एलिमिनेट कर लेते हैं। तो देखो जो हमारा कोड है 54160, इसके नीचे एक गाइडलाइन दे रखा है कि इसके साथ हम 63 मॉडिफायर यूज़ नहीं कर सकते, तो बी एलिमिनेट कर दो, ठीक है। 54150 हम कब कोड करते हैं, जब हमारे में पेनाइल ब्लॉक नहीं होगा, है ना, जब कोड करेंगे हम। बट हमारे सिनेरियो में पेनाइल ब्लॉक तो ऑलरेडी है, तो हम 52 वाला कोड भी एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। 60 वाला 54160 किसके लिए आता है, ये हमारा सर्कमसिजन के लिए आता है, अदर देन क्लैंप, मतलब क्लैंप यूज ना हो इसमें तो। बट हमारे सिनेरियो में तो क्लैंप यूज हो रहा है, तो हम इसको भी एलिमिनेट कर सकते हैं। राइट आंसर कौन सा है हमारा, ऑप्शन डी, ठीक है गाइस। I hope आपको समझ में आ गया होगा कैसे है राइट आंसर डी। अब हम अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो अगले क्वेश्चन में देखो सबसे पहले मैं आपको राइट आंसर बता देता हूँ। तो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा ऑप्शन ए। अब आप कहोगे वो क्यों रहेगा, ठीक है। तो देखो हमारे सिनेरियो में हुआ क्या है, हमारे सिनेरियो में फिजिशियन ने एडमिनिस्टर किया है किसको, एट्रोपाइन के इंजेक्शन को bilaterally, total into 4 sub mandibular salivary glands, ठीक है। तो ये सब हुआ है। अब देखो हम एलिमिनेट करते हैं, जो हमारा कोड है 64611, ये देखो पहले तो ये बायलेटरल ऑलरेडी है, ठीक है। तो इस बेस पे हम जो ऑप्शन बी है, इसमें जो 50 मॉडिफायर दे रखा है ये तो जाएगा ही नहीं, इसको एलिमिनेट कर दें। हमने बी एलिमिनेट कर दिया। अब बचा ऑप्शन सी, इसमें क्या दे रखा है 64611 इंटू फोर। तो देखो मैंने आपको एक बताया था, कभी भी हम जो हमारा पेरेंट कोड है उसको मल्टीप्लाई नहीं करते, ठीक है, इसलिए हम इसको डायरेक्ट एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। अब अगली चीज़ दे रखी है जो हमारा ऑप्शन डी है 64611 विद 52 मॉडिफायर, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एक नीचे दे रखा है report 64611 2 with 52 modifier fewer than 4 salivary glands are injected, but हमारे सिनेरियो में तो 4 हुए हैं, ठीक है। अगर 4 से कम होते हैं तो हम 52 मॉडिफायर यूज करेंगे, बट हमारे में तो 4 हुए हैं, तो that's why we can eliminate option. अगर ये 4 से कम होते तो 52 मॉडिफायर हम देते, यहाँ पे हमारे 4 पूरे हैं, तो हमारा जो राइट आंसर जाएगा वो केवल जाएगा 64611, ठीक है गाइस। ये आप कोड में डिस्क्रिप्शन भी देख सकते हो। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं गाइस जो कि ऑलरेडी exam में आए हुए हैं, और I hope आपको समझ में आ गया होगा आपके राइट आंसर कैसे हैं, और विद डिस्क्रिप्शन मैंने आपको दे रखा है, ठीक है, जिससे आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कौन सा आपका कैसे राइट आंसर रहेगा, ठीक है गाइस। I hope आपको समझ में।